उपन्यास कसप, फ़ाइल संख्या बारह। नायिका का अगला पत्र नायक को बंबई में अपनी प्रतीक्षा करता हुआ मिला। दिल्ली से आया है। प्रिय डीडी, मैं मधुर स्मृति नहीं लिख रही। तूने जिलेम्बू नहीं लिखा। तूने लिख रखा कि तेरे दो दांत टूट गए करके। शिबो कहना मुझे नहीं आता। विष के जिसने समझ रखे होंगे, दूध के थे वे तो। अब लगता है उनकी जगह तूने विष के लगवा लिए। नकली होंगे दांत, नकली ही होगा विष। असली जो क्या होगा ना? किससे हो रहा तू नाराज़? किससे मांग रहा माफ़ी? मुझसे? मैंने तेरा क्या बिगाड़ रखा देखो। मैं बेबी हुई बेबी। कर्नल कार्तिकेय दूसरा ठहरा कोई। समझा? उससे माफ़ी मांग। वो तो मुझे बब्बन ने पकड़ रखा ठहरा। नहीं तो मैं वहीं कर देती ठुलदा से गुत्थम गुत्था। मैंने तो तुझसे चिल्लाकर कहा भी, मत जा। तू नहीं जाता? मेरे साथ घर आता। फिर देखता कैसे नहीं मांगते वे सब तुझसे माफ़ी। नहीं जो मांगते तो देखता कैसे ये बेबी छोड़ देती है उनका घर देहरी पूजे बगैर और लग जाती है बाट अपने लाटे के साथ। तूने पूछा है कि मेरे लिए गुड्डे गुड़िया का खेल है क्या शादी? जो तू मुझे गुड़िया मानता होगा तो तू भी गुड्डा ही होगा और हमारी शादी गुड्डे गुड़िया का खेल ही होगी। इन लोगों ने भी मुझसे यही कहा, बच्चों का खेल समझ रखा शादी। तू भी इनके जैसा ठहरा क्या? तू इनके मध्य हुआ कि मेरे तेरे? खेल हुआ शादी ऐसा पूछने वाला ठहरा तू। सुन ले, बाद में झन कहना नहीं कहा था करके। मेरे लिए एक खेल हुआ शादी। मेरे लिए एक खेल हुआ सब कुछ। ज़िंदगी भर सूतक मनाने के लिए पैदा नहीं हो रही है बेबी। तुझे मुझसे शादी करनी थी कि मेरे घर वालों से? मुझसे करनी थी तो मैं कह रही हो गई शादी। मेरी शादी के मामले में मुझसे ज़्यादा कह सकने वाला कौन हुआ भला? मैंने अपनी दादी की शादी वाला घाघरा आंगड़ा पहनकर, मांग में गणानाथ का सिंदूर भरकर, अपने इजा बाबू, दादाओं, बोजियों, सारे रिश्तेदारों के सामने कह दिया उसी दिन गरज कर, मेरी हो गई उस लाटे से शादी। कोई उस पर हाथ झन उठाना, कोई उसे गाली झन देना। तब उन्होंने कहा, बच्चों का खेल समझ रखा शादी। अब तू भी वही पूछ रहा ठहरा। तेरे लिए गणानाथ क्या हुआ? तू वहाँ क्यों आया ठहरा? ये तू जान। मेरे लिए तो वो मंदिर ठहरा। उसी मंदिर में मुझे भक्ति करने का सा जैसा मन होने वाला ठहरा। मैं गई ठहरी वहाँ शादी से पहले पूजा करने। मैंने तुझे बुलाया हुआ ये सोचकर कि जो तू भी वहाँ पहुँच गया इतने कम समय में तो तू ही होगा वो लाटा जिसके लिए मैं पैदा हो रही।
तू किसी तरह पहुँच जाएगा वहाँ। मैं सोच लूँगी बारात लेकर आ रहा करके। शिव शिव, शिबो, ऐसा कहने वाले हुए तुझे लोग। मैं पगली ठहरी। मैंने सोचा, ये लाटा ही होगा मेरा शिवजू महाराज। मैंने तुझे जनेऊ दे दी है अपने बाबू की ओर से। आरती तेरी कर ही दी मंदिर में। और क्या होने वाली ठहरी शादी? इसके लिए मुझे तुझसे माफ़ी मांगनी ठहरी। इसके बाद मेरा तेरा माफ़ी मांगने का या मंगवाने का रिश्ता ठहरा। और जो तू ऐसा ही समझता है तो पहले मुझसे माफ़ी मांग। तू तो पिटा ही मेरी वजह से और पिट कर रिसा रहा है खूब। मैं तो बदनाम हो गई तेरी वजह से और खुशी से हो रही। बदनाम होने के बाहिक और कोई तरीका नहीं ठहरा तुझे पा सकने का। मेरे बाबू मुझे उतना अच्छा मानने वाले हुए। अपने दादाओं की मैं लाडली ठहरी। तेरी वजह से वे मुझसे मुँह फुलाए बैठे हैं और मैं उनसे। मेरी ईजा बीमार थी। तेरी वजह से मैंने उन्हें इतना तिलमिला दिया कि उन्होंने खाट पकड़ ली है। जो तू इस सब के लिए मुझसे माफ़ी मांग रहा हो तो समझ ले मैंने भी तुझसे मांग ली है माफ़ी। नहीं तो माफ़ी माफ़ी माफ़ करो बल। शैतानी रास नहीं आती? ये क्या बात ठहरी? शैतानी शैतानी में पिट गया, मुझे बदनाम करा गया सारे शहर में। अब कह रहा रास नहीं आती बल। शैतानी से शादी कर लेने के बाद ऐसी बातें नहीं कहते। अच्छा? छी हो, क्या लिखी होगी तूने वैसी चिट्ठी कि जवाब देते देते मेरी उंगलियाँ दुख रही और स्याही स्याही हो रहे मेरे हाथ। ऐसा अब मत लिखना हाँ। इससे तो दो लाइनें लिख दिया कर। मैं किसी के लायक बन रहा, जिलेम्बू। ओ इज्जा, कहीं बन तो नहीं गया तो किसी के लायक लाटे? बन गया तो शैतानी लिख कर दिखा। ये रिसाना, ये रोना धोना मुझे रास नहीं आता। मैंने तेरे सब किताब पढ़ डाले कई बार। उनमें भी तो रोता रहता है। अब मेरे कहने से मेरे लिए एक शैतानी वाली किताब लिख कहा। यहाँ आजा, दिल्ली। मिलकर लिख लेंगे। कब आ रहा है? शुभम, बेबी। पुनश्च, तेरी दी साड़ी मैंने इतनी पहन डाली कि फट गई। नई लाना इस बार। पुनश्च, जिलेम्बू जिलेम्बू क्या खाली हाथ पर ही करते हैं? पुनश्च, आँख मीच। अब दिख रहा तुझे मेरा ये बबुआ जो मैंने खोल रखा? इस पर जिलेम्बू करता है? आहा हा, बड़ी जल्दी। मैंने ढक दिया। इतना ही जो नाराज़ हो रहा तो मेरी धुत्ती पर कर जिलेम्बू। वो भी नहीं कर सकता। पुनश्च, जब तक तू नाराज़ हो रहा, मैं कर रही अपनी धुत्ती पर जिलेम्बू। मैं चूस दे रही अपनी धुत्ती। बेबी ठहरी। धुत्ती यानी अंगूठा।
इस पत्र पर टिप्पणी करने के लिए नायक तुरंत उपलब्ध हो सका। पहले वो धुत्ती यानी ठेंगे पर प्रवचन करता रहा। उसने बताया कि अंगूठा सूक्ष्म शरीर की बाह्य अभिव्यक्ति है, ऐसा कहते हैं सिरफिरे। उपनिषद में उसका प्रमाण अंगूठे भर ही बताया गया है। वैज्ञानिक भी कहते हैं कि एक जैसे अंगूठा छाप वाले दो व्यक्ति नहीं हो सकते। अतएव क्या हम कल्पना कर सकते हैं कि अंगूठा दिखाने का अर्थ ही ये रहा होगा कि मैं तेरा प्रतिरूप नहीं, उसे दिखाना ही नहीं, बल्कि खटाखट नचाना भी क्या ये कह सकता है कि अच्छी तरह देख ले, समझ ले मेरा वो मैं होना जो तेरा हो नहीं सकता। इस प्रवचन से उसने और कुछ किया हो अथवा नहीं। कल्पनातीत के साथ अपनी कल्पना से, शब्दातीत के साथ अपने शब्दों से खेलते रहने के उस सिरफिरेपन से अपने जुड़े होने का संकेत अवश्य दिया है, जो इन पंडितों का एकमात्र मनोरंजन है। उसके मन में अपराध बोध है नायिका के प्रति। उसके मन में अपराध बोध है अपने मैं होने के प्रति, नायिका के तू होने के प्रति, समाज के वे होने के प्रति। अपराध बोध है और उसका एक उदास सा क्रोध, क्रुद्ध सी उदासी। वो पंडिताऊपन के सहारे अपना ध्यान इस अपराध बोध से हटाना चाह रहा है। ये पत्र उसे कमरा खोलते ही मिला था देहरी पर। वहीं खड़े होकर उसने इसे पढ़ डाला। कमरा झाड़ू लगाए जाने की अरज कर रहा है। डीडी की काया यात्रा की गर्द और बंबई का चिपचिपापन मिटाने के लिए स्नान की मांग कर रही है। डीडी की थकान कह रही है कि सो जा ऐसे के ऐसे, होल्डॉल खोलकर खटिया पर। कमरे में धूल और सिगरेट के ठूंठों की गंध है। वो खिड़की खोल रहा है। बैठ गया है वहीं धूल झाड़े बगैर। धूप खेल रही उसके चेहरे पर, जो बीमारी से निस्तेज और अपराध बोध से म्लान है। पसीने की बूंद चमक रही है उसके धूल से सने कपाल पर। ताड़ के दो पेड़ों के बीच के फ्रेम में से इधर उधर भागती लोकल गाड़ियाँ देख रहा है वो और पूछ रहा है अब, कहीं ऐसा तो नहीं चक्रपथ की वो यात्रा आरंभ होती है किसी मंडराती पुकार के भार से दबे किसी बादामी कागज़ पर लिखे मैं से और उसी पर समाप्त भी हो जाती है। अहम कै लियो जजमान, उसे गंगोली हाट के वृत्ति करने वाले ब्राह्मण और पशु बलि कराने वाले दक्षिणात्य रावल याद आते हैं।
ओम विष्णुर्विष्णुर्विष्णुः, ओम नमः परमात्मने। उचार कर वे पूजा कराने वाले की काल और देश में वर्तमान अवस्थिति का ब्यौरेवार वर्णन करते हैं। श्री विष्णोराज्ञा प्रवर्तमानसाद्य श्री ब्राह्मणो द्वितीय परार्धे श्री श्वेतवाराह कल्पे वैवस्वतमन्वन्तरे अष्टाविंशतितमे कलियुगे, कलियुगस्य प्रथम चरणे जम्बूद्वीपे भारतवर्षे भारतखण्डे आर्यावर्तान्तर्गत ब्रह्मावर्तैकदेशे हिमवत्प्रदेशे बौद्धावतारे वर्तमाने यथा नाम संवत्सरे अमुकायने महामांगल्यप्रदे मासनाम उत्तमे अमुक मासे अमुक पक्षे अमुक तिथौ अमुक वासरान्वितायाम अमुक नक्षत्रे अमुक राशि स्थिते सूर्ये अमुकामुक राशि स्थितेषु चंद्र भौम बुध सूर्य गुरु शुक्र शनिषु सत्सु शुभे योगे शुभ करणे एवं गुण विशेषण विशिष्टियाँ। शुभ पुण्यतिथौ सकल शास्त्र श्रुति स्मृति पुराणोक्त फल प्राप्ति कामः अमुक गोत्रोत्पन्न अमुक राशि अमुक नक्षत्र अमुक नाम शर्माणाम अहम कै लियो जजमान। आपकी तरफ़ से शेष सब मैं कह चुका, आपका नाम भी उचार चुका हूँ। अब आप अहम यानी मैं तो स्वयं कह दें, और मैं आगे का संकल्प पूरा कर दूँगा आपकी ओर से कि आप देवी की प्रीति के अर्थ यहाँ छाग यानी बकरे की बलि करेंगे। अहम कह लो जजमान, अहम यानी मैं। मैं। कई बार दोहराता है इस शब्द को मन ही मन। फिर अकेले कमरे में प्रकट, मैं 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 मैं। और उसके मन में गंगोली हाट में बलि का बकरा मिमियाता है और काली के मंदिर की तमाम तमाम घंटियाँ बज उठती हैं। अपनी दोनों हथेलियों से चेहरा ढांप रहा है वो और अब सुबक रहा है धीमे धीमे। मानो कुछ सोच सोच कर, मानो उसने कुछ चाहा था जो उसे नहीं मिला और जिसके न मिलने पर वो औसत सत्य के औसत तर्क से कोई आपत्ति नहीं कर सकता। मानो कुछ हुआ जो अप्रिय हुआ, लेकिन जिसके लिए किसी को भी दोषी नहीं ठहराया जा सकता। मानो मानो कुछ है ऐसा मूलभूत रूप से त्रासद जिसे मानो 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 करते चले जाने के बावजूद हमारा ये शब्द साधक असली मायने तक पहुँच नहीं सकता कभी, कैसे भी।
उहू, वो रोता है। सू सूह नाक से सांस खींचता है, ऊपर झटके से। फिर होंठ जबड़े दबा हिलाकर कुछ निगलता है और फिर खोलता है होंठ एक सनातन बीज मंत्र उचारने के लिए। ऊ हूँ। रोता है बीच बीच में अंतराल देकर जैसे रोते हैं लाडले बच्चे। समय देते हैं लाड़ करने वालों को कि आए मनाने की कोशिश करें, बहलाने का जतन करें और फिर वो लाडला चीख चिल्लाकर अपना दुखड़ा बयान करे। कुछ इतने ऊँचे स्वर में, कुछ इतनी द्रुत गति से कि अभिभावक समझ ना पाए कि इसने ये ची चा चू चा ची चे चा क्या कहा है। अनुमान लगाएँ वे। अनुमान के अनुसार कहते जाएँ, ये मांग रहा भाऊ, वो चाहिए हो रहा। ऐसा हुआ क्या? वैसा हुआ क्या? और लाडला हर गलत अनुमान पर चीखे नहीं। और अंततः जब अभिभावक सही अनुमान कर पाए, तब वो सू सू नातनों की आर्द्रता कपाल में खींचकर धीमे से कह दे हाँ। और अब ऊ हूँ के बीच में अंतराल, समय दे अभिभावकों को कि वे पूरी करें जिद। ना ला सकें असली फटफटी तो चाबी वाली ही ला दें। नायक रोया है कई बार इस तरह जब बच्चा था। किसी का लाडला नहीं था वो। किसी ने आकर उसे बोत्याणा, मनाना बहलाना नहीं किया। बुआ बुढ़िया थी। कई अनाथ बच्चों का भार ले रखा था उन्होंने अपने अशक्त कंधों पर। वयस्क नायक के शिशु क्रंदन के इस नितांत संकोचप्रद प्रदर्शन से हमारा ध्यान बटाने को यहाँ कुछ भी नहीं। ताड़ के दो पेड़ों के बीच से आती जाती रेलगाड़ियों के तीक्ष्ण स्वर के अतिरिक्त, जिसमें ये क्रंदन कुछ क्षणों के लिए बीच बीच में डूब जाता है। कैसे बोत्याएँ इसे? क्या इससे ये कहें कि मानो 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 की अपेक्षा करने वाली तो कोई बात नायिका के पत्र में है नहीं। उसने यही लिखा है कि जितनी अपराधी वो है, उतना ही अपराधी तू भी है। बस, इसमें वो मंदिर, वो बलि का बकरा, ये सब कहाँ से आ गए? और प्रसंगवश स्मरण करा दें कि गंगोली हाट के मंदिर में लटकी हुई तमाम घंटियों के एक साथ बजाने की कोई परंपरा नहीं। ये बात अलग है कि बचपन में तूने चाहा था ऐसा हो। अगर दुख इस अनुभूति से हुआ है कि तू तू है, वो वो है, तेरे और उसके तर्क भिन्न है तो तेरा ध्यान इस ओर दिलाना आवश्यक जान पड़ता है कि प्रेम में तेरा मेरा चलता नहीं। प्रेम के या की वाद की चरम परिणति यही है कि ये तू है कि मैं हूँ। देवता को पूजने के लिए स्वयं देवता बनना होता है। किसी से प्यार करने के लिए भी अंग न्यास करके उसे अपने में प्रतिष्ठित कर लेने का अलिखित विधान है।
देख भाई, या तो वो स्थिति पैदा कर कि फूल को मैं देखता हूँ, फूल मुझको देखता है। फूल का मैं देवता हूँ, फूल मेरा देवता है। दिव्य तर्क दुतरफा दमकता रहे। अगर मानवीय तर्क ही है तो प्रेम के लिए दो में से एक की बलि अपेक्षित है। प्रश्न ये है कि तू उससे प्रेम करता है या कि तू चाहता है वो तुझसे प्रेम करे। पहली स्थिति में तुझे अपने तर्क की तिलांजलि देनी ही होगी। दूसरी स्थिति लाना तेरे वश में नहीं, क्योंकि तू तू है, वो वो है। वो कवियों का तर्क होता है जिसमें तुम ये ये, वो, मैं मैं कहकर ये और वो के आपसी संबंध के आधार पर तुम और मैं का संबंध बिठाया जाता है। प्रेम का तर्क अलंकारापेक्षी नहीं, वो सहज रिजु है। मेरी निजता तुझसे है, मेरी अस्मिता तू ही है। अधैर्य उत्पन्न कर रहा होगा ये शब्द आडंबर आपके मन में। मैं बाध्य हुआ इसे रचने के लिए ताकि कथानक में कथानक का पैदा किया हुआ एक लंबा सिसकता अंतराल भरा जा सके। अब नायक ने हथेलियाँ चेहरे से हटा ली हैं। बांह से आँखें पोंछता हुआ वो उठा है। सिगरेट सुलगा रहा है। होल डाल खोलकर बिस्तर डाल रहा है खटिया पर। मेज पर से कागज़ कलम उठा रहा है। दीवार पर पीठ टिकाकर घुटनों पर तकिया, तकिए पर फ़ाइल और फ़ाइल पर कागज़ रखकर बैठ गया है वो बिस्तर पर। अहम कह लो जजमान, देवी दत्त तिवारी। ये लिख दिया है उसने कोरे कागज़ के शीर्ष पर। उसे बंबई में फ़िलहाल कोई काम नहीं मिला हुआ है। जिस फ़िल्म में उसे लेने वाले हैं, वो महीने भर बाद शुरू होगी। वो चाहे तो इस बीच विज्ञापन फ़िल्म में कोई काम ढूंढ सकता है। लेकिन नहीं, वो लिखेगा, बेबी के लिए। शैतानी का नहीं, वही अपना जाना माना उदासी का साहित्य। सत्ताईस दिन वो निरंतर लिखता रहेगा और पूरा करेगा अपना पहला और आखिरी उपन्यास। अहम कह लो जजमान, डेढ़ सौ पृष्ठों का पतला सा उपन्यास है, जिसमें ऊपरी तौर से गंगोली हाट के मंदिर में एक दिन छाक बलि दिए जाने का वर्णन है। किंतु भीतर ही भीतर वो ऐसे निर्धन, जड़ और प्रतीक पूजक समाज की कहानी भी सुनाता है, जो आश्चर्यजनक रूप से आत्मसंतुष्ट है। लेखक का तेवर आदि से अंत तक निर्मम रूप से तटस्थ है। निर्धन कृषक समाज के शोषक और शोषित दोनों उसके लिए समान रूप से दयनीय और जड़ हैं।
इस समाज की वो अमीरी और वो गरीबी, वो ऊंच और वो नीच, जिसमें सारा अंतर धोती के छोटी या बड़ी होने का है, बहुत मैली या कम मैली होने का है, बकरे की या मुर्गी की बलि देने का है, किसी पत्थर के आदि शंकराचार्य अथवा ग्राम जोगी द्वारा प्रतिष्ठित किए जाने का है, लेखक के लिए विभत्स और त्रासद है। यद्यपि पशु बलि को निर्धन के शोषण का प्रतीक ठहराकर इस कृति को प्रगतिशील साहित्य के अंतर्गत लाया जा सकता है, तथापि लेखक की ये तटस्थ भंगिमा और बलि के पशु को पूजने और उससे क्षमा मांगे जाने के प्रसंगों पर उसका अतिरिक्त आग्रह, जैसे पशवे च नमस्तुभ्ये नमस्ते बलिरूपिणे, छेद्यो असि बलिस्वरूप त्वं प्रज्ञया परया गुरोः। छेद भेदोद्भवम दुखम क्षमस्व पशुरूप धृक। ये वर्णन मार्क्सवादी चिंतक को लेखक की नियति के विषय में शंकालु होने का पर्याप्त आधार देता है। कहीं लेखक ये तो नहीं कहना चाहता कि सारा मानव जीवन और कुछ नहीं, बलि का अनुष्ठान है, जिसमें लोग बहुत ही सदय रूप से क्रूर अथवा क्रूर से सदय होते हुए, बलि, पशु और खड्ग दोनों की ही पूजा करते हुए एक दूसरे से कहते हैं कि तुम एक उच्चतर सत्ता के लिए हमें अपना वध करने दो, इससे तुम्हें स्वर्ग मिलेगा। पशु स्वर्गम गच्छ, और हमें और हमारी संतान को इस मर्त्यलोक में आयु, आरोग्य और ऐश्वर्य। हमने खड्ग से प्रार्थना कर रखी है कि तुम्हारे छेदन में शीघ्रता करे, इसलिए तुम्हें जरा भी कष्ट नहीं होगा। उच्चतर सत्ता का नाम जो भी रख लो, ओम ह्रीं हिल हिली किली किली किल के स्थान पर जो भी और मंत्र बना लो। ये सदैव क्रूरता, ये क्रूर दया सनातन है। कदाचित ऐसा कहना चाहता है लेखक। किंतु छाग बलि के वर्णन में जुटे हुए उसके तीखे छोटे वाक्य सूक्ष्म से सूक्ष्म दार्शनिक जाल की पकड़ में आते नहीं। उपन्यास के उत्तरार्ध में एक कौतुकपूर्ण घुमाव तब प्रस्तुत होता है जब छाग बलि देने वाला अमीर स्वयं अगली सुबह दिल का दौरा पड़ने से मर जाता है। वही अमीर गरीब जो बलि अनुष्ठान में साथ थे, अब एक मुर्दा फूंकने में साझीदार बनते हैं। लेखक दाह संस्कार का भी अत्यंत तटस्थ भाव से वर्णन करता है। मुर्दा फूंक कर लौटे लोगों के आग तापने और नींबू खाने के अनुष्ठान के वर्णन के साथ उपन्यास समाप्त होता है। कोई आश्चर्य नहीं जो इस उपन्यास पर डीडी के प्रगतिशील मित्रों, प्रशंसकों में बहुत विवाद हुआ। कुछ विद्वानों ने जो प्रगतिशील साहित्य में आधुनिकता लाने के लिए लालायित थे, इस कृति की प्रशंसा की। किंतु अन्य विद्वानों ने इसे ह्रासोन्मुख ठहराया।
जो हो, यहाँ इस कृति की विस्तृत समीक्षा अभीष्ट नहीं। इतना इंगित करना है कि इस उपन्यास ने ध्यान खींचा था और अगर डीडी लिखता ही रहता तो आज मुझे इतना कहने की भी आवश्यकता न पड़ती। कृति का उल्लेख वर्तमान कथानक में इसलिए भी अनिवार्य हुआ है कि वो मारगांठ को समर्पित है। इसकी तीन टंकित प्रतियों में से एक नायक ने तुरंत नायिका को भेज दी थी। साथ ही शास्त्री जी के नाम एक पत्र भी था, जिसमें उसने अनुरोध किया था कि वो डीडी के कारण अपनी पुत्री को दंडित न करें। डीडी समझ सकता है कि पुत्री को पिता से स्नेह की कितनी आवश्यकता है। वो दोषी है शास्त्री परिवार की सुख शांति भंग करने का, और यद्यपि ये अपराध अक्षम्य है, तथापि वो विनती करना चाहता है कि शास्त्री जी उसे क्षमा कर दें। वो अब उन्हें या उनकी पुत्री को परेशान नहीं करेगा। समाज में जो बदनामी हो गई, वो चिंत्य है। उसे दूर करने के लिए डीडी काश कुछ कर सकने योग्य होता। डीडी को विश्वास है कि समय के साथ ये बात दब जाएगी और सब तरह से समर्थ शास्त्री परिवार अपनी पुत्री का कहीं अच्छा रिश्ता कर सकेगा। उसी दिन डीडी ने एक और पत्र गुलनार को लिखा कि पिछले पत्र का उत्तर न पाकर मैं चिंतित हूँ। मेरा यहाँ कुछ भी बनता नज़र नहीं आ रहा है। मैंने एक उपन्यास ज़रूर पूरा किया है, लेकिन मैं अपनी बात साहित्य के नहीं, सिनेमा के माध्यम से कहना चाहता हूँ, और उसकी यहाँ दूर दूर तक कोई संभावना नहीं। जैसे भी हो, मुझे बुला लो। शास्त्री जी का उत्तर उसे तुरंत प्राप्त हुआ। इसमें उन्होंने लिखा कि सारे कांड में असली अपराधी मैं ही हूँ। अपनी पुत्री का मन समझने और रखने का दायित्व मेरा था। मुझसे ही उसमें चूक हुई। तुम अपने मन में किसी प्रकार की ग्लानि मत लाओ। अब मैंने सारी बात आयुष्मती मैत्रेयी पर छोड़ दी है। उसका आग्रह है कि मैं तुम्हें यहाँ आमंत्रित करूँ। सो कर रहा हूँ। मुझे विश्वास है कि तुम यहाँ आकर मुझे और मेरी पुत्री को अनुग्रहित करोगे। तुम्हारा उपन्यास मैं पढ़ चुका, या यूँ कहूँ मैत्रेयी को पढ़ा चुका हूँ। यहाँ आओगे तब इस विषय में बातें होंगी। इसके ही नहीं, तुम्हारे समस्त पत्रों के विषय में भी, जो मैंने सहेज कर रख छोड़े थे, कि कभी सुविधा से उन पर तुमसे विवाद किया जाए। अपने आगमन की तिथि सूचित करो, ताकि तुम्हारे स्वागत का समुचित प्रबंध किया जा सके।
इस पत्र के मिलने के महीने भर बाद डीडी ने दिल्ली के लिए गाड़ी पकड़ी। उसकी यूनिट वाले एक सेट पूरा कर चुके थे, दूसरे पर जाने वाले थे। बीच के अवकाश में वो आ गया था। उसके लिए संभव न हुआ कि दिल्ली में हफ़्ते दस दिन रुका रहे, जैसा कि शास्त्री जी और उनकी बेटी चाहते थे। वो चार दिन वहाँ रहा। वे चार दिन उसके जीवन की चांदनी के दिन माने जा सकते हैं, लेकिन इनके विषय में उसे ब्यौरेवार कुछ भी याद नहीं रह गया है। बिंबों की एक फिरकनी सी घूमती है उसके सामने जब वो इस दिल्ली प्रवास का स्मरण करने बैठता है। बिंबों की ये फिरकनी और उसके पीछे भारतीय शास्त्रीय संगीत। गनीमत है इलेक्ट्रॉनिक नहीं। नायिका उन दिनों नायक को बताना चाहती थी कि मैं भी कलाकार बन रही हूँ और इस उद्देश्य से अक्सर गाती थी। या कदाचित इसे यूँ कहना चाहिए कि वो इतनी आह्लादित थी कि गाय बिना उससे रहा नहीं जाता था। अलग अलग तर्क के अनुसार अलग अलग वक्तव्य बनते हैं। जो हो, ये प्रसंग हर तर्क से भारतीय शास्त्रीय संगीत पर घूमती बिंबों की फिरकनी का ही प्रसंग है। नायिका आह्लाद में है। नायिका के पिताश्री को ये प्रतीति हो रही है कि घाव भर जाएँगे। सब कुछ ठीक हो जाएगा बाबा विश्वनाथ की कृपा से। नायिका की माता अपनी रुग्ण शैया पर उठ बैठते हुए, सिर पर पल्ला लेते हुए, दृष्टि थोड़ी थोड़ी मिलाते हुए बतिया रही हैं किंचित औपचारिक कुमाऊनी में एक लंबे से लड़के से। दूध दे दिया था उदय सिंह ने। रस भात पसंद है कि डुबके बनवा दें? नींद ठीक आई? बेबी परेशान तो नहीं कर रही है? और सुखी हो रही है कि प्रस्तावित घर जवाई सीधा है, अल्प संतोषी है, और खा पी कर जरा शरीर भर जाए तो भव्य व्यक्तित्व वाला भी, विष्णु स्वरूप। नायक भी प्रसन्न है। वो आत्मीयता और संपन्नता के इस उच्च मध्यवर्गीय नागर दुर्ग में घुस आया है अंततः। वो इस लड़की का प्यार जो पा गया है अंततः। और सब कुछ अपनी शर्तों पर, बिना झुके। किंतु कहीं ये चेतना शेष है उसमें कि ये शत्रुओं का दुर्ग है। विजित है उसके द्वारा, किंतु है शत्रुओं का ही। यहाँ जो कुछ है, प्रतिपक्ष है, प्रेमिका भी। इसलिए कुछ संकुचित है उसका मन। अकारण सी गलत सलत सी तुनक मिजाजी अथवा अतिशय औपचारिक विनम्रता प्रदर्शित कर रहा है, जिस पर नायिका को हँसी आ रही है। जो हो, वो इतना प्रसन्न तो है ही कि नायिका को इस तरह खिलखिलाकर हंसने पर अथवा उसके तुनकने की ज्यों की त्यों नकल उतार देने पर नाक और होठों के बीच कहीं थोड़ा सा मुस्कुराए और नायिका की चोटी पकड़ ले अथवा कान खींच दे।
नहीं, वो इतना नहीं तुनक रहा है कि नाराज़ होकर कदम पटकता बहिर्गमन कर जाए। बिंबों की फिरकनी है तेज तेज घूमते हैं बिंब संगीत के साथ और एक दूसरे में खोने से लगते हैं। इतनी अल्प अवधि तक टिकता है बिंब विशेष कि उसकी विशिष्टता का चेतन स्तर पर कोई बोध नहीं हो पाता। बोध रह जाता है अनुभवकर्ता के रूप में अपने कहीं न रह जाने का। बोध रह जाता है उस सर्वभक्षी संगीत का जो न तेरा है, न मेरा। हिंदी सिनेमा के आलोचक इस बात से खिन्न है कि हमारे दिग्दर्शक प्रेमी प्रेमिका को वृक्षों की परिक्रमा में दौड़ते हुए नाचते गाते दिखाते हैं। इसे मेरे सर्वथा सठिया जाने का लक्षण मानिए। पिचहत्तर की वय में सर्वथा वाली ही स्थिति होगी कि मैं ये मानने लगा हूँ कि नाचे गाए बजाए, उछले कूदे मारे पीटे, दौड़े भागे बगैर मनोयोगी की खांटी अभिव्यक्ति असंभव है। अब यही देखिए ना, इस फिरकनी में कुछ चौखटे ऐसे हैं जिनमें शास्त्री जी और डीडी का दार्शनिक प्रश्नों पर शास्त्रार्थ अंकित है। इस शास्त्रार्थ को सुनकर क्या हमें नायक नायिका का प्रेम समझने में कोई सहायता मिलेगी? इस बहस में डीडी ये कह रहा है कि देवता को कुछ ही समय के लिए बुलाना, कुछ ही समय के लिए अपने को देवतुल्य मानना और फिर स्वधर्म में लौट आना, ये परले दर्जे की बेईमानी है। पूजा करते समय महान और फिर वही कमीने के कमीने, ये क्या बात हुई? शास्त्री जी ये कह रहे हैं कि ये कमीनापन तो विशेष रूप से तुम जैसों कला साधकों के हितार्थ है। उसे अपने में प्रतिष्ठित करके बैठे ही रह जाओगे तो शून्यता में स्वयं भी खो जाओगे। शून्यता से कला नहीं उपजती, शून्यता से संसार नहीं चलता। किंतु उसकी कोई प्रतीति ही ना हो तुम्हें, कोरा कमीनापन ही हो तो उससे भी कला नहीं उपजती, संसार नहीं चलता। तथागत हो जाने से नहीं चलता संसार, उससे तो रुक जाता है उल्टे। किंतु तथाता का लेश मात्र भी आभास न होने से जीवन नर्क हो जाता है। डीडी जानना चाहता है कि स्वर्ग क्यों नहीं बन सकता धरा पर, हर व्यक्ति देवत्व क्यों नहीं प्राप्त कर सकता। अब बताइए इस तथाता से माथा पच्ची करते अथवा तुम कुछ नहीं, एक अनाम अभिनेता हो और ये जीवन तुम्हारी एक भूमिका मात्र है, जिसे अच्छी तरह निभाना भी तुम्हारा धर्म है और जिसे मात्र एक भूमिका माने रहना भी तुम्हारा धर्म। जैसी स्थापनाओं का विश्लेषण करते हुए इन सिरफिरों की बातों से प्रेम कथानक का क्या बनता बिगड़ता है। ये सही है कि डीडी बार बार ऊँचे स्वर में लानत भेज रहा है अपनों पर, अपने पर, आध्यात्मिक प्रागैतिहासिक साम्यवाद को धराशायी कर रहा है भौतिक ऐतिहासिक साम्यवाद से। अगर इससे नायिका का पिता उखड़ रहा होता तो इसे हम कथानक की दृष्टि से महत्वपूर्ण मान सकते। किंतु वो मंद मंद मुस्कुराते हुए ग्रहण कर रहा है नायक का युवकोचित आवेश। वो मानकर चल रहा है कि बालक अपनी ही परंपरा का है। द्वंद्वात्मकता सांख्य की हो या हीगल की, है तो लफबाज द्वंद्वात्मकता ही ना। शास्त्रार्थ करने वाला शास्त्री ही कहा जाएगा, भले ही उसका शास्त्र मार्क्स मुनि का लिखा हो। शास्त्री जी के अनुसार ये लड़का शास्त्री है। उसका मार्क्सवादी होना एक गौणतर तथ्य है। पिस्तौल ही लेकर आ जाए और सीने पर रखकर कहे, बकवास बंद करो, क्रांति हो गई है तो बात दूसरी है। अभी तो शास्त्री ही है और अच्छे लगते हैं शास्त्री जी को शास्त्री। लेखक समझता है कि यही उचित है कि हम इन शास्त्रियों की बहस का ध्वन्यालेख मिटवा दें, लेकिन उनके मुखों का खुलना, उनकी अंगुलियों का नाचना, उनके चेहरे पर भावों का आना जाना देखें, बगैर कुछ सुने। वैसे ही जैसे एक कन्याकुमारी, जो इनमें से एक शास्त्री की पुत्री और दूसरे की प्रेमिका है, अपने पिता की आराम कुर्सी के पीछे खड़ी हुई देख रही है। आवाजों का भाव पकड़ते हुए, आवाजों का अर्थ अनसुना करते हुए। ये आवश्यक नहीं कि हम भी उसकी भांति मुस्कुराते रहें, कभी प्रेमी को जीभ दिखाएँ और कभी पिता की टोपी से खेलें। हम चाहें भी तो उसकी तरह अपनी पोर पोर से ये प्रकट नहीं कर सकते कि मैं इस पुरुष की पुत्री हूँ, उस पुरुष की प्रेमिका, और मैं ही हूँ जो इन दोनों को यहाँ मिला रही हूँ अपनी प्रीति के रसायन से। शेष जो भी है शब्दाडंबर है। ध्वन्यालेख में शब्द हटाकर संगीत के स्वर रख दिए जाएँ। बहस जारी रहती है सुबह और शाम की सैर पर। सुबह शाम घूमने का नियम है शास्त्री जी का, दो मील सुबह, दो मील शाम। अगर कभी बाहर ना निकल सकें तो आँगन या बरामदे में ही घूमते हैं। जिस घर में भी जाते हैं उसका आँगन अथवा बरामदा पहले नाप लेते हैं कि यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ टहलते हुए कितने चक्कर काटने पर दो मील होंगे। नई दिल्ली में इन दिनों सौभाग्य से मौसम साफ है। बाहर गए हैं वे तीनों सैर पर। राजधानी की साफ सुथरी अशोक और गुलमोहर के वृक्षों वाली सड़कें नापी हैं उन्होंने।
बहस के बीच बीच में शास्त्री जी कोई रोचक पौराणिक कथा, कोई पंडिताऊ सा लतीफा सुनाते रहे हैं और हँसते रहे हैं वे तीनों। ठठाकर हँसते हैं शास्त्री जी जब भी हँसते हैं और आवश्यक होता है कि आप भी उनकी वय का आदर करते हुए उत्साह से हंसें। कन्या पिता और प्रेमी के मध्य चलती है बहुधा। पिता का हाथ पकड़े ही रहती है और यदा कदा चोरी छिपे पकड़ लेती है प्रेमी का भी हाथ। और पिता इस चोरी को पकड़ लेने के बावजूद अनदेखा करता रहता है। हम उन्हें हमेशा थोड़ा श्रद्धालु दूरी से देखते हैं और यहाँ भी ध्वन्यालेख में शब्द नहीं, केवल संगीत के स्वर ही होते हैं। मैं ये सब आपको कुछ वैसे ही दिखाना चाह रहा हूँ जैसे कथानायक अपनी फ़िल्म में इसे दिखाना चाहता। किंतु मुझे स्वीकार करना चाहिए कि मेरे समक्ष रखा ये कोरा कागज़ सिनेमा का पर्दा नहीं है। कुछ यही कठिनाई मेरे सामने इन बिंबों के संदर्भ में आती है, जिनमें नायक नायिका प्रेमी युगल की भूमिका में एकांत लाभ करते हुए अंकित हैं। प्रेमी जन यो भी बहुत निसार बातें करते हैं, और यहाँ तो कम से कम नायिका की ओर से निसारता पराकाष्ठा तक पहुँची हुई है। प्यार में बच्चों वाली बातें बड़े बड़े कह और कर जाते हैं, किंतु ये नायिका तो वस्तुतः तुतला रही है। मानो वो एक ऐसे बच्चे से बोल रही हो जिसने अभी बोलना सीखा ना हो ठीक से। कुची कुची, मम, कद्दू जैसी शब्दावली से भरे पड़े हैं उसके संवाद। वो कभी नायक की नाक पकड़कर हिलाती है, कभी उसकी आँखें पीछे से आकर मीच लेती है, कभी उसे अपने पीछे दौड़ाती, कभी उसके पीछे खुद दौड़ पड़ती है, कभी उसका हाथ हाथ में लेकर झुलाती है और ज़ोर ज़ोर से करती जाती है भविष्य की कल्पनाएँ। फिर हम वहाँ जाएँगे भाई, फिर हम ऐसा करेंगे भाई, फिर हम वैसा खरीदेंगे, फिर हम इन कल्पनाओं में ऐसा कुछ भी नहीं जो उल्लेखनीय हो। सुख संतोष की बहुत ही सामान्य सी घरेलू सी कल्पनाएँ हैं ये। कोई तथ्य अगर संप्रेषित होता है इनसे तो मात्र यही कि एक भविष्य है और उस भविष्य में ये नायिका, इस नायिका के अनुसार इस नायक के साथ है, इस नायक से अभिन्न है। नायक इस सबको ऐसे सुन रहा है जैसे किसी सिर चढ़े किंतु प्यारे बच्चे की बात सुनी जाती है। ये समझते हुए कि वो ना सुनने का अभ्यस्त नहीं है। वो मुस्कुराता है। बीच बीच में मुँह बहुत आश्वस्ति से मटकाता है। खासकर तब जबकि नायिका अपने को कुशल गृहिणी। तब तक मैं झटपट बना दूँगी दाल भात, पपटौले अथवा सहलेखिका। मैं और तू मिलकर लिख देंगे एक फ़िल्म कहानी की भूमिका में प्रस्तुत करती है।
कुछ बिंबों में वे ऐसे काम करते देखे जा सकते हैं जो मानवीय प्रेम के सामान्य व्यापार हैं। यथा दौड़म भाग के बाद शास्त्री जी को विशंभर दास रोड पर जो बंगला मिला है, उसके पीछे आगे बगीचे में इस सब के लिए पर्याप्त स्थान है, अवसर है। जब पकड़म पकड़ाई हो जाती है, तब वे कुछ देर एक दूसरे को घूरते हुए हाँफते हैं और फिर क्षणिक अथवा सुदीर्घ आलिंगन करते हैं। वे एक दूसरे की थाली से खा लेते हैं या अपनी थाली में से दूसरे को अपने हाथ से खिला देते हैं। वे, खासकर नायिका, मेज के नीचे एक दूसरे का पाँव अपने पाँव से दबा देते हैं। कभी जब बहुत से लोग एक साथ बैठे हों कमरे में और बातचीत चल रही हो, वे चोरी से अपलक एक दूसरे को देखते हैं, पकड़े जाते हैं। क्या पशुओं का जोड़ा बैठाने की तरह मानवीय प्यार भी एक नितांत सुपरिचित व्यापार है? यदि ऐसा है तो किसी के प्रेम करने की, प्रेम में पड़े होने की विशिष्टता क्या है? क्या अंत में वो यही कह सकता है कि भले ही ये अनुभव, ये व्यापार सामान्य हो, मैं अनुपम हूँ और मेरे अनुपम होने से ये भी अनुपमेय हुआ जा रहा है। किंतु क्या ये नायक अनुपम है? ये ये नायिका अनुपम है? नायक के व्यवहार की तो सामान्यता तक साधारण है। उस बेचारे को कुची कुची पिट्टी पिट्टी वाले संवाद में अपने बुद्धि कौशल, शब्द सामर्थ्य का उपयोग करके विशिष्टता का दावेदार बन सकने का अवसर ही नहीं मिल रहा है। नायिका अवश्य अपनी घृष्टता के कारण सामान्य छेड़छाड़ को कुछ विशिष्टता प्रदान कर रही है। हर कोई नायिका बैडमिंटन खेलते समय शटल को नायक के खोपड़े पर स्मैश करने के लिए यत्नशील नहीं रहती। न साधारणतया ये देखा गया है कि नायिका गुसल खाने से तौलिया लपेटकर बाहर आए नायक का तौलिया खींचकर भाग जाती हो। और न नायिकाएँ, जहाँ तक मुझे जानकारी है, अपनी माता से बातें करते प्रेमी को बीच बीच में आ आकर गुदगुदी ही देती हैं। और ये तो मेरे सुनने में कभी नहीं आया कि नायिकाएँ नहाते हुए गुसलखाने का दरवाज़ा थोड़ा सा खोलती हैं। अपने गीले चेहरे, गीली बाह की एक उत्तेजक सी झलक दिखाती हैं नायकों को और पूछती हैं पूरी मासूमियत से। वे पर्वत, जंगल, नदी, नाला देखता है? और जब वासना के हाथों अपना विवेक बेचकर नायक देहरी तक पहुँचते हैं, दरवाज़ा भड़ से बंद होता है और नायिकाएँ भीतर से हंसकर कहती हैं, आहा, बड़ी जल्दी। सच, मैंने कभी नहीं सुना। किंतु संभव है ये सब भी सामान्य हो। मैंने इसलिए ना सुना हो कि मैं अध्यापक रहा हूँ और अध्यापकों को इस तरह की बातें सुनाई नहीं जाती।
बाध्य होकर ये बिंब भी हमें लगभग संवाद रहित छोड़ने पड़ते हैं। हम उन्हें देखते हैं एक दूसरे को हर पोर से, हर कोण से देखते हुए और संगीत सुनते रहते हैं। इस फिरकनी में कुछ बिंब ऐसे भी हैं जिनमें नायक नायिका घर के बाहर साथ साथ दिखाए गए हैं। कुछ में वे सड़क पर चल रहे हैं। नायक अपनी सारस चाल में हमेशा एक दो कदम आगे, नायिका अपनी इठलाती चाल में हमेशा कुछ कदम पीछे, उससे धीमे चलने का अनुरोध करती हुई। कुछ में वे फ़िल्म देख रहे हैं। नायिका अपना सिर नायक के कंधे पर टिकाए हुए है और उसके मन में बार बार कुछ ऊल जलूल कह रही है। नायक उसे कभी कभी फ़िल्म संबंधी अपने तकनीकी ज्ञान से चमत्कृत करने का विफल यत्न कर रहा है। कुची कुची बोलने वाले पैनिंग शॉट, ट्रॉली फॉरवर्ड ये सब सुनने को तैयार नहीं होते आसानी से। अधिकतर बिंबों में नायक अपने उन इलाहाबादी साहित्यिक मित्रों के साथ है, जिनका पिछले दिनों दुर्भाग्य से दिल्ली वास हो गया है। नायक इन सभी बिंबों में नायिका की उपस्थिति से थोड़ा संकोच में, थोड़ा लजाया सा और चिर आशंकित दिख रहा है। सच तो ये है कि वो नायिका को साहित्यिकों के समक्ष प्रस्तुत करना ही नहीं चाहता था। उधर नायिका का हठ था कि तू जहाँ भी जाएगा मैं साथ जाऊँगी। नायक चाहता था, वचन ले चुका था कि नायिका साहित्यकारों के सामने मुँह न खोले और कम से कम हंसे तो हरगिज नहीं। किंतु नायिका थी कि बोलते रहने, हँसते रहने की मानो कसम खाए बैठी थी। नायक के कोहनी मारने या पाँव से पाँव दबा देने का कोई प्रभाव ही नहीं पड़ रहा था। नायक का संकोच कुछ और इसलिए बढ़ गया था कि नायिका स्पष्ट ही उसके साहित्यकार मित्रों पर हंस रही थी। वो मानो ये कहना चाह रही थी कि ये सब बड़े बुद्धू हैं। है तो तू भी, लेकिन तू जरा प्यारा बुद्धू है। कहीं भी डीडी और उसके साहित्यिक साथियों में किसी बात पर मतभेद होता तो वो बगैर कुछ समझे जाने नायक का जोरदार समर्थन करती और आहा हा और वाह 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 शैली में अन्य साहित्यकारों को उखाड़ देना चाहती। नायक इसलिए भी खिन्न है कि इन अवसरों पर नायिका अपने पास तमाम और वस्त्र होते हुए भी नायक द्वारा कड़की की हालत में बंबई से लाई हुई सस्ती शोलापुरी साड़ी ही पहने है और ग्राम कथा के पक्षधरों तक को ऐसी देहाती साड़ी पहनी लड़की गंवार मालूम हो सकती है। तब तो और भी जब उसे उनकी गाँव में छूटी हुई पत्नियों की तरह हाथ नचा नचा कर बात करने की आदत हो।
हमें नायिका से कितना भी अनुराग क्यों न हो, साहित्यिक सद्भाव के हित में इन बिंबों को भी संवादहीन रखना होगा। फिरकनी में कुछ बिंब ऐसे भी हैं जिनमें नायक किसी और काम में व्यस्त नायिका को अथवा नायिका किसी और काम में व्यस्त नायक को कुछ उस दृष्टि से बांधे है जिसमें माता-पिता अपनी योग्य संतान को देखते हैं। कुछ बिंबों में दोनों ही निठल्ले मौन के साझीदार हैं और एक दूसरे को कुछ उस तरह देख रहे हैं जिस तरह दर्पण में अपने को देखा जाता है। कुछ बिंबों में ये एक प्रकार के परम बौद्धिक निठल्लेपन में पंजे से पंजा फंसाए ज़ोर आजमाई कर रहे हैं। मानो जान रहे हैं कि प्यार बहुत ही प्यारे ढंग से खूंखार भी होता आया है। फिरकनी का अंतिम बिंब है प्लेटफॉर्म से छूटती ट्रेन का। नायक खिड़की से हाथ हिला रहा है। शास्त्री जी लाठी पर वज़न डाले खड़े हैं। नायिका हाथ हिला रही है। सहसा वो तेज तेज दौड़ती है नायक के हिलते हाथ की ओर। उंगलियों से छू लेती है उसकी उंगलियाँ और कुछ कहती है जो ट्रेन की आवाज़ में खो जाता है। किंतु नायक ने पता नहीं सही या गलत बाँच लिया है उन होठों को। जिलेम्बू। वो भी कह रहा है जिलेम्बू, लेकिन गाड़ी की गड़गड़ाहट में उसे ना हम सुन पाते हैं और ना अब प्लेटफॉर्म पर पीछे और पीछे छूटती जाती नायिका।